सात्त नाम श्रिवाहे गुरू साहिब जीयो तोसो ना नाथ हनाथ न मोसर तोसो ना दानी न मोसो पेखारी मोसो ना दीन दयाहल न तोसर मोसो अग्यान न तोसो बिचारी मोसो ना पतित ना पावन तोसर मोसो बिकारी न तोसो पकारी मोरे है अब गुन तूं गुन सागर जातर सातल ओट तिहारी मोरे है अब गुन तूं गुन सागर जातर सातल ओट तिहारी पात शाही दस्मी त्वैपरसाद चलित्तर बवंजम चावपई मुत्तर देश निरपत इक पहरो सूर्ज बन्स भिखे उजयारो इन्दर प्रबाता की पटरानी बिजय सिंग राज भरयानी उत्तर देश निरपत इक पहरो सूर्ज बन्स भिखे उजयारो इन्दर प्रबाता की पटरानी बिजय सिंग राज भरयानी सो गुरु प्यारी सासंग जी आप दी सर्वन कर रहे हो तन तन साथ गुरु शिरी गुरु गोबिल सिंग साहिब जीदी महान रचन शिरी दसम गरंथ साहिदी पावन गुरबाणी शिरी चृत्रो पाकियान दी लड़ी वार विचार सो साथ गुरु जी दी किरपा देनाल जो अकवंजा चलतर हन विचार सहाथ सम पूरण हो चुके हन सो आज जो बवंजमा चलतर है उदी विचार करन दी हाथ गुरु आदे किरपा देनाल कोशिश करांगे सो जित्ते कि हाथ गुरु महाराजी ने ऐसे गां इस तरियां जो आचरण हीन हान चरतर हीन होंदियाने चरतर गुर बाढ़ी दे मानमख दुहागड अते अपवित्तर जीवण वालियां के तरकारिया है लांता पाईया हन ऐसे इस तरियां दे तृत्त जो काम दे बास होके मनुखा दे नाल शलकप्ट कर दिया हन अपने पती दे नाल शलकप्ट कर दिया हन उनना दे परसंग जड़े हन गुरु से वने विस्थार न खोल करके दरसाए हन उथे ग्रीबन मासचे पाध्षा जी ने ऐसे इस तरियां भी जो के दलेर हन जड़ार हन जिनना ने अपने जीवन दे वेच दलेरी परेकार नमें कीते बाक्य ही दूस्तर नाल कुछ बखरा करके बखाया उथ गुरु महारादी ने ऐसे इस तरियां दी फिर सिफ्थ भी गुरुबाणी दे अंदर चरतरा दराहीं कीती है जिम्हें के आमें सोल सुन दी है सब आम दुनियावी लोग का दी की जो इस तरी है उदे परती सोच बनाई जान दी है कि ये मर्दी दिन्याई जांग योद नहीं कर सकती ते हुन्दा भी ऐसा ही है बहुत काटा ऐसे गां जो हुन तक ऐसे गां इस तरियां होई यां हन जिन्दा ने अपने परवार जिम्में वारे ने बंदे होई भी दुनिया दे वज़े कुझे खास करके वखाया है पर साथे हत गुरु पिता महारागे नहाटे उत्यासी वक्षिश कीती है जो पहले सरूप तो लेके दसा सरूप पांदे वेचे महान कादना हच्चे पाशा जीने काली अते दसम सरूप दे वेचे गुरु सेब ने अपने खालसे नूँ अपने सिंगाल सिंगणियानू दोहानू ही बराबर जिहाक परदान कीते हन जिते गुरु का सिंग शस्तर तारी हो करके शस्तर विद्यानू ग्रहन करके जगदे मदान योजिके शिहीदी प्रापत कर सकता है वो थे एक सिंगनी वास्ते बराबर दे हाक हन की वो भी शस्तर विद्या ग्रहन करके शस्तर विद्या ग्रहन करके शस्तर नो पहन के जगते मदान में जाके बैरिया दे नाल लोहा ले सक दी है दोहां दे हाक बराबर हन गुरु साइब ने किते भी अपने बच्चा दे नाल कोई वितकरा नहीं रखिया कोई दोहां दे हकां दे विच कोई वितकरा बिलगुल भी नहीं कीता दोहां दे हक ब्राबर हान ध्यादे इतहास मच भी सानू जिस दे कई हवाले मिल दे हमें बीबी दीप काउर जी जिनने बहादरी दे कार नामे करके बखाए माता पाक काउर जी जिनने जिननी बहादरी में डरता दोसी पली पाउत वाके फे ही हां इसाधे वास्ते को दाहर ना हन जिननाने एक इस्त्री हुंद्या हुए आवी गुरु सायबंद वतनावते पहरा जिंदे हुए जो डरता परे कारणा में डरता परे काउटा करके वखाए हन एक ऐसी जो लड़की जो राजा बिजया सिंग दी ती है उसने कि में नुदरता परे कारणा में यड़े कीते हन उननानुहात गुरु पिताजी ने श्त्रीतर दे रही बड़े सोने टांग दे नाल में स्थार दे नाल दर साउना गीता है कि इस तरी जड़ी है कोई एट ही कि एए कोई जवे की पहला समझ रवाइत बड़ी हुंदी सी की बत्य जम्मण वाली मशीन है जवे इस तरी डू आप शब्द भूल करके पमानद कीता है यांदा से ऐसा हत गुरु महारायन बिलकुल विये दे विरोध विच बिलकुल एस दे विरोध ज़े गुरु पिताजी ने अवाज उठाई है तो इस तरी दे हक विच खड़े हुए हन बिलकुल उसे परकार गुरु सहब जी ने कि एक इस तरी होन दे बावजूद जो राय बिजा सेंग दे कन्या सी उन्हें कि में वड़े वड़े राजा नू दंग करके हराया है वो बहुत ही सोने टांग दे नाल चरत्तर दे में दरसाया है सो वाओ बड़े प्यार दे नाल जो चरत्तर दी विचार है सर्वन करिये जी चाओ पई उत्तर देश नरपत इक पहर चूर जिबंस भिखे उजे आर साथ गुरु जी बचन कर दे हन कि उस वजीर ने चतर सिंग राजे नो जो ऐसे परकार लड़ी तह दे कैसी डिडार इस्तरी दी कथा सनोड़ी शुरू कीती आखन लगा है राजन उत्तर देश ते में चेक बड़ा राजा सी बहुत बड़ा जो सूर जमश विच्चों सी इस्दा से पासे लोकां दे में बड़ा ही तेज परताप सी इंदर परबाता की पटरानी बिजय सिंग राजा बरयानी ते उस राजे दी बड़ी राणी सी दिस्दा नाम सी इंदर परबा ते उस स्रेश्ट राजे दा नाम सी गा बिजय सिंग दोहरा एक सुता ताके पवन अमेत रूप की खान ते उस्ते करदे विचिक बहुत ही सुन्दर सुरूप वाली ती सी काम देव ठट के रहत रात समता है पच्छान ते जिसनू काम देव भी रती दे समान ही सुन्दर मनदा सी काम देव भी अगल मनदा सी के जो राय बिजय सिंग नी कन्या है हो बहुत ही सोने सुरूप दी मालक है जाओ पई जो बन अद कता है जब पहयो लेता को गंगा पित गयो गिस मेले उराज कुमारी बहुत जवान हो गई तो दे पिता ने सोचे कि उने दा पियाता करना ही है वापड़ी लड़की नो गंगा दे लेके गया वो थिस मंबर रचया गया ते वक्षो वक्षो देशा ने राज है नो राज कुमारा नो बिलाया गया तो जहड़ा भी बजय सिंग दी कन्या नो पसांद होवेगा इसको पिजा सिंग्दी करने जड़ी है प्सांत करेगी वोसे दिन आल ही उदा वयाद की ता जाना सी भडे भडे राजा तहय है तिन में पलो हेर तहदे है ते जड़ा वोस लड़की दो पिता सी उसनो सोझ कि अपने राज कमार इनो अपने नाल लेकी गया क्यों थे बड़े बड़े राजय में चो कुई संगा वरलाब की दीवांगा चले चले गंगा पहे आए बांद सता इस्तरन संग लिहाए ते बाव सारी नाल दासिया हन ते नाल चल दे होए होली होली गंगा दे कनारे पमचे हन सिरी जानम को दरसन कीनो भूर में पाप बिधा कर दीनो ओना ने आके गंगा दे पर दर्शन कीते इस्तान कीते पावना बढ़ा करके कि हुण सारे सारे पाप ड़े कीते होई हन उलाया गई हन योगि जिमें हिंदू तरम दे जो हिंदू तरम नमंदन वाले हन इसे परकार ही उन्दन ने भी सोच बढ़ा लई सारे सारे ही कीते पाप ड़े हन पिशले उलाया गई हन असे गंगा दे शनान कीता है परहत गुरु महाराजी गुरबाणी अंदर सानो ये सगाल दस पश्टी करन दे हन सत्गुरु श्रीगुरु अर्जन देव सहब जी महारास चे पाजशा प्रबाती राग दे विच सत्गुरु जी पजन गरदे ने कि पाप करहे पंचांगे बासरे तीरत नाये कहे है सब उतरे कि मनोख जड़ा है काम करो दलो मोहंका आर्वे कारां दे दीन होके बुरे कर्मकार बैठता है फिर तीरत नाया के इस समय दा है कि मेरे सारे पाप येड़े कीते होई हन उतर गए हन तो फिर की करता है क्योंकि तीरत दे उपर जेकर श्रुनान कीता कि सता आर्मी कस्थांद उपर गए ता फैदा ता आई है जानदा जेकर अपने पिशले कीते हैं बुरे पापा तो मिलकुल तोबा कर दिये कि ही परमात्मा जो मेरे को पिछे गल्दियां होई हन वो किर्पा करके बक्ष देओ तो अग्ये तो मैं जेहे बुरे पाप नहीं करांगा पर जेकर इस सोच करके कि हुण सारे पाप उतर गए हन तो फिर दुबारा मनोक निडार होके पाप करी चले ता इस सोचे कि मेरा हुटकारा हो जावेगा तैक अधासित भी नहीं हो सकता होगी हाद गुरु जी पर मंदे हन कि बहुर कमावे हो एन संक जाम पर पाद खरे का लंक जड़े ए सोच करके कि हुण तहरे कीते पाप उतर गए हन हुण सानु कोई डार नहीं चनता नहीं तो फिर दुबारा निडार होके पाप कर दे हन तो फिर आद गुरु जी आख दे हन कि असे लोकानू जाम परी दे विच बन के खड़े जान्दा है तो उन्हाँ पर नेका प्रिकार दे धोश लाए जान्दे हन तहां ते जिमें कि उस नातन तरम देन सार सोच बढ़ी होई थी उन्हाने सोच आ कि हुण असाने गंगादी दर्शन कर लाई हन ते हुण साड़े हरे कीते हैं पाप और डश्ट हो गएने बड़े बड़े पूपत तहे आए तावन कवर कोशा कल दिखाए ते ओथे हुण स्वंबर दे विच बड़े बड़े राजे आए होई सी राज कमार सान्द वो सारे ही राजा बिजा सिंग ने अपनी राज कमारी नो वखाए हन इन पार द्रिष्ट सबन पर करे है जो जी है रुच्चे तिसी को बरे है राजा आखन लगा कि इन वाल वेखो देड़ा वित हड़े मननों सही लगे तोसी उसनों भर लगो दोहरा हार निरपत सोत अंद्रिपन के कनया कही बचार सारे ही राज कमारा में राज कमारी ने वेख लिया ते सोत बिजार करे के ते वाखन लगी कि सुबट सिंग सुन्दर सुगर बरहो वहा कुमार वाख लगी कि ओता सुबट सिंग ना दे सोने राज कुमार नाल है अपना व्या करेगी अदिक करू पता को निरख सबराजार जखा है पर वो राज कुमारी बहुत सुन्दर सुन्दर वाली सी इस करके उदा इफैसला सुन करके सारे राजेहून गुस्थे बचा गए इर्खा करन लगे जेओं केओं जाहे बिवाहे के ग्रहे अपने ये लाजाए क्योंकि हर गराजा अपने मनते विचे ही सोच रहा सी कि ओ किसे ने कहतना व्या करके देनों अपने कर लाजावे जाओ पई पूपत सगल अधिकर इसकर हाथ हथियार ने उपर तरे जिनने वी राजे सन और आज कमारी दाखर ऐसा फैसला सुनके बड़े गुस्से बचाए उनने हथियारा नों हथ पाले कौपा कौपा बचन बकरतते कहें पेजरान के ये आज नहर है जो बहुत ही गुस्से बिचा के आखा लगे कि अज असी जोद कीते मिना तहानु जान नहीं देवागे राए प्रहतन लिया बुलाई सुबट सिंग प्रतदे उठाई तराजे ने उदर बिचा सिंग राजे ने ब्रहम नानु कोल सद्दिया ते सुबट सिंग नु बलावा पेजिया मोपर कही अनुग रह करे ये बेद बदान सहत इह बरे ये बिचे सिंग ने इस हद्दा पे जैस सुबट सिंग नु कि उसी मेरते किरपा करो जिम्य की हड़ी व्यद दी रीती है उद्यान साथ हिराज कमारी नाल ब्याह कर लगो दोहरा सुबट सिंग ऐसे कही तरे मुरे आगे एक ब्याह दूसरो ना करो जाओं जानक है अनेक सुबट सिंग आखल लगा कि मेरे कोलता पहला ही एस परकार दी सुन्दर इस तरी करते विच है इस लगी उनु जहड़ा मर्दी अगाला खे मैं कदे वी किसी होर इस ते दिनाल व्या नी कर सकता चाओ पई प्राओ है ते पूपत साओं इह उच रह सुबट सिंग जाको नहें बरे तब्रामणा ने राजन जाके दसिया कि सुबट सिंग दे विया नी करेगा ताते कच्छू यतने प्रब कीजे यह कन्या अवरेद रिपदीजे आख लगेगी होंट उसे यदा गरो को इनना के कोशिश करो ति इस कन्या न व्या जड़ा है वो होर किसे राज कमार दे न कर दियो दोहरा तब कन्या ऐसे कही बचन पिता के साथ तद जिसमरे कन्या ने गल सुड़ी तो अपने पिता नुँ अख लगी कि जो को जोद जीत है मुझे वह हम हरोना थ अपने पिता नुँ अख लगी कि पिता जी जोदे विच जड़ा मिनु जेत लवेगा मैं उदे नाल ही वि पिर मालक होवेगा जाओ परी सब पूप अंजरे पहस सुनायों आप जुद को बिवत बनायों सारे राजा नुहीं बजा सिंग राजे ने फैसला सुनायां कि जहड़ा भी उद्द करके में राज कमारी नुँ जेत लवेगा उदे नाल ही उदा विया होवेगा ते इस पर कार फैसला सुना करके बिजा सिंग राजा आप भी जो जुद्द दी वियूंत बढ़ाओं लगा जो को तुम्मा जुद्द हियां कर है वह जाहे करने यां को हुबर है राजे ने आखिया कि जहड़ा भी पारी उद्द करेगा तो जुद्द मदान विच्चों जित करेगा उसे नोहीं इस कन्यादा उदे नाल इस कन्यादा विया हुएगा दोहरा सोनत बचन बीरान के चित मैं पहा अनंद माथ सुमंदर दल पाएं है आज कवर मखचंद तेह गल सुन के सूर में मनावत बढ़ा ही अनंत आया बड़ी खुशी होई वो सोच लगे कि आज जोद पिछों राज कमारी दा जंदर वर्गा मुखड़ा हनु प्रापत होवेगा हर कोई राजा इस अगल सोज के जोद दियां त्यारियां करने लगा चाओ पैं सबन उदे के साज बनाए गंगा तीर वीर चले आए ते सारे नहीं जोद दी त्यारी कीती ते सारे सूर में जोद आखे गंगा दिक नारे आप उंचे पहर कवच सूर सुहां में डार पाखरे तुरे नचामें सूर में आने सजोवा पहडियां हुएं सी ते कोड़ियां पर काठियां पाके नचाओं लगबें गर जैंकरी असव हिहनाने पहरे कवच सूर नचाने हाथी गज़न लगए कोड़े हिडकर लगए सूर में सुझोवा पहन के जांग दे मदान में जान दिया त्यारियां कर रहे ने किन्हों काड़ खडग कर ली नो किन्हों के सरिया बाना की नो किसे ने तलवार कड लई ते किसे ने केसरी बाना पा लिया है दोहरा किनू त लोने बस्तर कर काट सो कसी किरपान ते किसे न लालद नागदे बस्तर बालए ते किसे न अब लकदे नाल किरपान नो बढ़ लेया जो गंगा तट झूज है कर है स्वर्ग पैयान ते आप पस देजे गल्ला गार देहन कि जहड़ा भी आज गंगा दे कनारे लड़ेगा लड़के मर जावेगा उन वाजी स्वर्गन प्राबत हो जावेगा क्योंकि वो सनातन तरम्देन उसार ही विचार बढ़ी हो इसी जहड़ा कांशी में जाके गंगा दे कनारे जाकर किस प्रकार अपड़े स्वाश शड़दा है मर दा है वो सिद्धा ही स्वर्गन प्राबत है नहों कठोर मरेबा नारस नरक न बांते आजाई पगतकबीर की बचनकार दिहान की जेकर कोई कांशी में जाके मर जावे गंगा दे कनारे जाके अपना सेहीर शड़दे प्राण त्याग देवे पर उद्धा मान जड़ा है वो विश्वकारां में जमलीन होवे आत्मा पमि जंगे हन तो उसे परकार उन्हों सोक प्रापत होगा तो जेकर उबनो को दे करम माड़े हन तो उन्हों से जावा मिलनगी या धांड मिलेगा यह था नहीं कि सारी मर बुरे करम करके ते कांशी उपर जाके अपने सवा चड़ो अपने सरी चड़देो तो सी स्वरगान जावोगे तो हनो दोखनी मिलेगा तो हनो दाड़नी मिलेगा एहसा नहीं हो सकता इहत गुर महराज ने गुरबाणी अंदर सानू फिस थार देना समझा ना कीता है पगद कबीर जी आखदिहान की हर का संत मरे हाडंबे ता सगली सेन तराई ते एस तो उल्ट जिते सब्सक्राप में ले लिए हया है जेकर कोई अथे मरदा है तो गदे जूनी पहंदा है तो अर्फगद कबीर जी आखदिहान की जेकर पले वे छोब करम हन जेकर मनुक दे करम चंगे हन शोब गोन पले जेहन वही गुरुदा नाम सिम्रण का खोल है नाम जप्या है देकर ऐ दोपाव की हद्गुर महाराज ने ए परताख करके बखाया है सगालदा ने चोड़ कड़िया है कि मनोख दे कर्म जड़ेहन उना करके जीवन सोख दोख सब कुछ मिलदा है कोई एवे ही किसे तर्थी उपर अपना सिरी छड़ा देनाल वो सवर्ग देनरका में नहीं जा सकता हे सिरे वाह गुरो दे नाम दी वड़ आई है दुश्वब करम करता है रज द आम जपता है तर्म उपर द्रड रहन्दा है उसे नूछ पराबट होवनगे पर जॉमnowक है बुरे कर्म करने वाड़ी आत्म है उगदे भी असोच नगे पराबट ने कर dokष दी उननरका ननम जाएगी ते अपने कीते माड़े करमादा कश्ट सहरेगी सो जिम्हों थे विचार बनी होई सी हुनों तो निरादे जड़े हन इसे प्रगारा पशे गल्ला करते हन लड़ा भी थे लड़की मर जावेगा उस वरगानों जावेगा जोर अने नराजा चड़े प्रानिसाने कहा ते अने का राजा नहीं अपनी फोद नाचड़ाई कर दिती है डगारे खड़कन लग पए पांत पांत जोदा लड़े अदक फिरदे कर चाव ते मर दे बड़ा ही चाव लेके उत्शार लेके अने काही जोदे जोद करन लग पए चाव पई तब कन्या सब सकी बलाई पां सो क्रीब दाइ तद उस कन्यां ने अपने सारे असख्यानों बलाया जिस में लेकी जंग होन लगा ता राजा बिजा सिंग दी कन्या ने अपने सारे असे हेलिगान कोल बलाया जो ना दे नाल गलां कर लगी क्या लरकार सुर सर तटमा रहां नातर सुपट सिंग कहबा रहां अपनी सिहलियन वाखा लगी कि जाता मैं गंगा दे कनार लड़के मर जामांगी ते नहीं ता सिर्व सुपट सिंग दे नाल ही व्याह करांगी किसे हो राज कमार देनाल ये किसे हो राज देनाल भ्याह नहीं करांगी जोहरा तब कन्या ऐसे कहे सकल सखन सो भैन तद कन्या अपने सारियां सहेलियानों यह आखेया बिकटकटक के सुबट पहट पठमों जमके एन आखेया लगी कि अजमे सारे ही ये सुबट में जो कटे नहीं जा सकदे इना सारे नोहीं मार कपा दियांगी सकल सकन को शस्तर दे आवर कवच पहराए ति उँ आके उन्हे अपने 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 सहेलियानों शस्तर पहनाए ति आप संजो पहन करके निकस आब ठांडी पही जै दुन्दपी बजाए ति अपने अपने सहेलियानों शस्तर नाल कोडियां ते सवार होई दुन्दपी वजबदी होई जांग दे मदान में चागई चाव पही कन्यारात आरूडत पही जो दसमिगरी सब यन दई राज कुमारी जंग दे मदान में चागई ते सारन उही लडाई दा समान दिता सफा जंग में है तो रहन चाए सोर सोर अपपात देखन न आने आए लडाई दे मदान वेच कोडे न चाए इंदर ते होर देवते वी लडाई वेखन वास्ते आये हान दोहरा उमडे अमेत्याने कदाल बार दबूद समान बदलाद यां कडियादी नियाई अनेकाही सूर में दाल जडे हान जाग दे मदान वेच उमड पए बान बान अंदर आवत पए समर सुयंबर जान ते होर कही राजे सुवंबर दे गालन सोन के बड़े है अपने आपनों सजा के यह लगे जाओ पए मचे उतमल युद दे पहरी नाचे सूर बीर हंकाहरी तेस परकार पहरी उतमचे हंकारी सूर में जंग दे मदान वेच नाचे रहे हन तान तान ही आन बे सिख चलावत बार मरेपद कूक सुनावत ततनों कस के एक दूसरे वाल सूर में तीर जलम दे हन तेस सूर में हाई मां मर गए इस परकार पुकारां कर दे हन जहे पचित्तर थे भाण लगावे वहे सुबट मित्तर लोक सदहवे जिसमों में तीर लगे जान दा सी वही सूर मां जामलोक नू मिंटा दे विच पहुन जान दा सी जा पर तमक तेक दी चहर है ताको मूड काट ही डार है तो जिस दे उपर किरपान दी चमक पैस जान दी उदा सेरी ही कट्टे जान दा सी काट हो सिमट सहत ही हने एक सुबट मन माहे नगान है तो किसे ने सहत ही फढ़ के वार कीता ते राज कुमारी ओ किसे भी सूर में नू अपने मर्दे विच को समझ नहीं रही सी सो को बाद बाद के सूर में उते वार करके उनना नू खपाई जान दी सी देखें सुबर बिबान चड़ सारे चाट पट सुबट भी कट कट डारे सारे देवते इस जांगनू वेखन वास्ते बिबाना ते चड़ के आए वो वेखरें सी कि किस परकार शेती शेती सारे सूर में जड़े हन वो मारे जा रहे ने गीदन को मन पहो अनंदंग आजब खेमान सको अंगंग गिरजा आसमान देवेच सोचके बढ़ियां खोश हो रियां सान कि आज मनुखा दे अंगा दमास खानू मिलेगा दहने बाए जोगन खड़ी लेपातर सुरोनत कहेड़ी सज्जे खबे जोगन या लोहूद खब पर लेके खड़ीयां होई या सान जांग दे मदान वेच मारू दुहू दिसन में बाज जाए दुहू और शस्त्रन पटसा जाए दो माँ पासें तो ही मारू नगारे वाइदे हन दो हाँ पासें सुर में जड़े हन वो शस्त्र सजा के आ रहेने उपर गिर्द साल मंडरा ही तरह सुर मां जुद मचा ही ते आसमान दे उपर गिर्जां फिर दिया हन ते ही ठां जंग दे मदान दे में सुर में जड़े हन उप्यानक जुद मचा रहेने सवया बाल करूप अनूपम हेर चहूं देस्ते अंदर पचाओ पचले राज कुमारी दी बहुत ही अनूपम सुंदर तानु वेह के चारे पास्यां तो ही सूर में बड़े उत्शाद ना लगे वदिहन गजराजन बाजन के असवार रथी रथ पायक जोर पले हाथी तो कोड़ें परसवार होके सोने सूर में तोर पेहन जब राए बचितर किरपान गही तजलाज हठी यो रण बिचले जिस समय राजे बिजा सिंग ने किरपान हाथ में चफ़डी तो कई हठी जड़े सानो शरम नो शाड़ी के यो रण दे विचो निकल उठी पापाद उठे हन मनो राम के नाम कहे मुखते अग यो गन के तरस बहिंद तले कि जिमें राम दे नाम दा चारन करद्या ही जे वाही गुरु दे नाम न जब दे सार ही पापा दे चोंड नाथो नाशो जान दे हन खत्म हो जान दे हन जिमें राय बिजा सिंग दे आउन दे नाल ही जड़े कई राजे हन उडर दे मारें धावड के पाज गई हन सवया कोप परचांड पर इहमन में पट जोब चड़े चहूं कहच पदाए सद्गुरु जी बचन कर देने की जो सूर में हन बड़े ही गुस्ते नाल परे हो इमान नाल बड़े ही तेज हो के चोवा पासें तो बड़े उत्शादे नाल जंग दे मदान वेज़े तोट पई हन काड कर बान लई बलवानन तान कमानन बान चलाए ते सूर में ने अपने कर पाना कड लिया ते कस कस के तीर चलोड लग पई बूंदन जिवा बर खे चहूं ओरन बेद सना हन पहर पर आये तीर चारे पासें तो यह वर्दे हन जिवे के मानों मी वर्सरया होवे तै ऐसे तीर अतनी तिखे हन अतनी तेज़े ते नालोड चल दे हन कि संजोवा नूँ पार कर के सूर में न सीरा नूँ गिन्नी जा रहे हन बीरन बीर बदीरन पूम को बार कफार बतार सदाए सद्गरो जी फिर आखिर उन्हां तीरां दी सिफ्त करते हो लिख दे हन कि ओ तीर इतनी तेजी दे नाल चल दे हन जो सूर्मया दिया संजोवा नो पार करके सरीर नो बिन के तरती पाड़ के तेखर पतालते वे चले जान दे हन कि इतनी तेजी दे नाल जो तीर हन उजो दमदान दे वेज़ चाल रहे ने चाओ पई चाट पईट सूबड बिकट कट गए के ते करी करन बिन पहे ते शेती ही सूर्मय कुछ पला दे वेचे ही वड़े कटे गए किन्ने ही हाथी सूर्मया दो भिना हो गए जडे सूर्मय हाथियां ते हसवार सन वो सारे ही मारे जा चुच जा चुके सन ते हाथी हुनों में ही जंग दे मजान में चिक खाली तुरे फिर देने तूटे राथ कूटंग पटडा रे नाचे पूत प्रेत मतवारे जिना रथा ने वरसवार होके राजी आये सन वो राथ भी तोट गए सूर्मय वड़े जा चुके सन पूत प्रेत हन उमतवाले होके जांग दे मदान में चनाच रहे ने मून नार्द कहूं बेन बजावे कहूं रुदर डमरू डमकावे तिहाद गुरु जी आकते हन की जांग दे मदान में जों प्यानक द्रिश भणया होया है कि किते नार्द मुनी बीन बजावे हन किसे पासे शिवजी प्यानक रूब तार्नकार के डमरू बजावे भिर दे हन रुदर खपर जुगन परपारी मारे है पूत परेत किलकारी जोगनिया लहू पीन वालिया लहू दे खपर पर नहीं हन पूत परेत किलकारीया मार के ड्रौना हसा हस देने रा नया गाम को जान ना पावे डह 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 शिवजी प्यानक हो रहा है जो अनोखा है अते समदे मचनी अंदा ऐसे जोदे वेच शिवजी डमरो बजंदे वे फिर देने कह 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 कहूं काल का कह कह जान नब तुझा काल की लहके ते काली देवी कह कह पाप्यानक शबद कड़दी हुई बोल दी फिर दी है ते ओंपर तीत हुंदा है जो में काड़ा चंड़ा लहरा रहा हुए हस्त पारबती नैन बसाला नाचत पूत परेत बैताला ते पारबती अपने विशाल नेतरां दावा खाला करके हस रही सी पूत परेत बैताल होके नच रहेने कह कहाट कहूं काल सुनावै पीखन सुने नाद पहयावै ते काल दे पव की मौत दे ड्रवने हसे सुनाई पेंदे हन ते उनन दे हासे नु सुनके आम नुखा दे मान वेच डर पैदा हुंदा है बेन सीसन के तक पट डोल लहे के तन मार मार कर बोल लहे ते किन्ने ही सुर में बिना सेरतों ही जांग दे मदान वेच डोल दे हुए फिर देने कई मारो मारो आख के पकार कर देने किते तमकरन तुरे नचावे जूज कितक जाम लोक सद हमें किन्ने ही सुर में गुस्चद नाल कोड़ियान जांग दे मदान वेच डचा रहे हन ते अनेका हैं लड़के जाम पूरी दे वेच पाउंच रहे हन काट काट परे सुबट शित पहरे उपसता कर कोप पचारे कई सुर में काट के पवसरीर मंद टोटे हो चुके हन तर्की उपर मर के डिग रहे हन राज कुमारी ने गुस्से देनाल कईयान उपो आँगे मारे है जिनके परी हाथ नह प्यारी बिन मारे हन मरे कटारी तो जिनना जिनना दे हाथ राज कुमारी नहीं लगी और बिना मारे होए ही अपने आपनू आप ही कटारी मार के मर गए दोहरा मोड तेजियां बेर पात अमेत से अनले साथ बाल नमेत आवत पहे गहे बर्च्य हाथ ती होन फिर अज मेर ते मोड तेश देश दे राजे ओ अपने न बड़ी सैना लाएके तो उस राज कमारी उस राज कमारी नो प्रापत करंदे वास्ति अपने हत्थां दे वेच बर्शे फड़के पहुंचे हन बिकट सेंग या मेर पत अमेत सेंग तेहना ते अजमीर दा राजा अमेत सेंग ते मोड तेश दा राजा बिकट सेंग उना बड़े ही जंग जिते हन कब हुं दैन पीठ रान जीते बहु संगराव ते कदे में जंग दे मदान वच अपनी पिट ने वखाई एक दे डर के जंग दे मदान वेच पज़े नहीं ऐसे सूर में वोस राज कमारी नू प्रापत कर नवास दे जंग मदान वेचाए हन चाओ पई ते अंदरे पजोर सेन दो है तहए पांत पांत बाजितर बजाए तो दो में राजे अपणी सेना नो कठे करके तुर पेहन तो कई प्रकार रहें वाज़े बज़ाए राज सुत्ता जबनें ननिहारे सेना सहत मार हीडारे पर जिस वेले राज कमारी ने उन्हावाल ही खे तो ना सारी आनुहीं सेना दे समेत ही मार सुटेया जब ये बलाद ने पदो उसंगारे ठटके सो बड़ सकल तब पहरे जद राज कुमारी ने उना दोहा राजानों ही मार मकाया तसारे ही सूर में जो जंग करदे पेसी उडर गए के तशाड जहतर नटर है सबहन को प्राजन बिनकर है बाकी दे सूर में सम्थ गए कि ए लड़की मदान ने शड़ेगी ते जड़ा भी दे ना लड़ेगा उसनों ये मार मकायेगी बूंदी ना थ रणों तकट तहयो अधिक मदू तकट सेंग गरसायो फिर बूंदी देशता राजा रणों तकट याया ते मदू तकट सेंग भी गुस्टे देविच हो के जग मदान विच पहुंचिया है ना थ उजयन जिसे जग कहाई वाके हजीत तह जग को रहाई ते मदू तकट सेंग राजा जिसनों उजयन दा राजा आखिया जानदा सी तो राजा वाके ही पूरे संसार नों जितन दी ससता रखदा सी जब या बला आवत वहु लहे हाथ हथे हारया पनें गहे जद उना नों अवंद्यां है राज कमारी ने वेखिया ता अपनें हाथ वेच हथियार फड लए अधिक कोपकार कुवत प्रहारे शिनक बिख्या दाल सहत संगारे ता राज कमारी ने गुस्से वेच हो करके उना नों ने दाल सहत सेना दे समेद ही शिनमे चपलांते वेच हमार मकाया गंगा दरी जमना दरी हथे सरसवती हवे चले इकठे फिर गंगा जमना ते सरसवती इना दे राजरी हठे करके इकठे हो के चले स्थद्रवबाद आत द्रडपा गरो पे वेहाद दरी से गरे मेलकों पे फिर साथ लोज ते बियास ते राजा ने वी अपने प्यार जमाए अगर सारे मिले गुस्से विच होके लड़े दोहरा परम सेंग पूर पूरख करम सेंग सोरगयान रेना राजा विच परम सेंग ते करम सेंग एदोमे ही राजा देवतियां सुमान सुंदर सन तरम सेंग हठो हठी अमेत जोद की खान तरम सेंग बहुत हठी सी ती जोद दी खान सी पाव की जोद देविच जोद करन देज बड़ा हुनर रखदा सी अमर सेंग यार अचल सेंग मन में कोप बड़ाए पांचो पूप पहार है सनमक पहुंचे आए फिर अमर सिंग राजा ते अतल सिंग राजा इवी मन दे बड़े गुसे अब चाए पांचो पूप पहार है सनमक पहुंचे आए ते पंजे ही पहाडी राजे राज कमारी दे न जोद करन्दे वेस दुद करन्दे लई उदे समने आए चौव पै पर बतीस पांच ओन्रे पता है खसिया अधिक संग लेया आए इपन्जेई पहाडी राजे तुर पैहन तिउ अपने खान दे वास्त बहु सारे बक्रे विनार लेके आए पाहन बिस्ट को पकार करी मार मार मुखते उचरी तो उना ने गुस्से विचा के फिर पत्थरां दी वर्खा भी कीती आते मुहों मार देवो मार देवो यहुं करके पकारन लग पै उन्गुरु प्यारी सा संग जी एथेक शबद आया है कि पर बतीस पांच ओन्रे पता है ख कि जड़े और राजे हन पहाडी राजे जिना नाम पर लाएं हन पर्म सेंग कर्म सेंग तर्म सेंग अमर सेंग ते अच्छ सेंग पांच जड़े राजे हन यह पहाडी राजे ने ते आपना खान वास्ते बहुं सारे बक्रें भी लेके आये हुए ने उन्हें एता गुरु सेवधिया सान। 144 देवे जवएक चल द रहा है जांगदा, कि मैं राज़ आ रहा है यहान आपने की लाए कि आ यहान कि यहान कि वे तयार होके आ HEने कि वे जोगने कि वे राज कमारी द वद कर देदी है, उसारा पर एक खस्याद अर्थ जी बक्रा एदे वच्छ किया गया है कि ओ बक्रा खान वास्ते ना लेके आए कहन तो पाव जर्दसम गरंथ है ये बक्रा खान दी हमाइद करदा है लेकि गुरू गरंथ सैब दी बाने जड़ी दावरोध कर दी है जिस करके एह अध्गुरा दी बानी न जा रहे हैं एस गालदा दे चोड़नी कड़ दे सिर्फ एक पंक्ति लेकर के तवरोधी जेड़े हनो साथ हमने सवाल घड़ा कर देने पर जिस वेले थानु पता ही नहीं हुंदा थानु उस चीदा ग्यान नहीं हुंदा फिर ही शश्व पांजव चपया जानने आगी की ग सानु पता चाल रहे हैं गुरु महाराजी को यहां मैत नहीं कर दे पे मास खान दी सो वो उद्धा से रहे हन ओ राजया मलो कि ओ राजय जेड़े हन जांग दे मदान विचाए उ अपने नाल बकरे खान वास्ते लेके आए हुए ने नागी गुरु सब हम मैत कर दे पेने इ हैं तो पाव इस वेले सी गुरुबान वचार दे हन ताहीं सानु हर यडियां एड़ शंके हन एहीं साठे दूर हुंदे हन जिसवेल हनों कुछ जीदा ग्यान ही नहीं है तो फिर सानु पलेखे पैजन शंके पैजन दे हन पर जिसवेले ऐसीं शुरु तो लेके आंद तक अनल पड़ दे हन तो फिर सानु पता लगदा है की सही अते की गलत सो हत गुरु जी बतन कर दे हन क्यों अपन खान वास्ते बहुत सारे बकरी भी लेके आए हन सो एस परकार गुरु प्यारी सा संक जीयो असी एन जो गुरु गुरु कर दे निंदक हन हत गुरां दी बानी निंदक हन एना तो पूरण तोरते सुचेत होके रहना है सो रहो विचार है हत्गरु जी फरमांदे हन की पाहन व्रिष्ट को पकार करी मार मार मुख दे उच्छी उन सब तो पहला ना गुस्ते बिचाके पथर चलाए हन अपने व्रोधी ते रवल पथर चलाए हन ते पने मुह तो मार देवो मार देवो यह वुकारां करदे हन दुन दपट होला दहूं दिसबाजे साजे शस्तर सूर मागाजे उन दोहां पास्यां तो ही टोला गारे वाज रहने ते शस्तर नाल सज्जे होई सूर में गाईदे हन शस्तर पहने होई हन कोप कोप अधिक हर दन में लरे काट काट मरे बरंगन भरे ते सूर में मानत दे जब बड़ा गुसा लेके लड़ा लगे ते मर मर के परियान वर रहे हन क्योंकि ये जिमें सनातन दर रमजयन उसार इमनिया जानता है कि जो जानके दे मादान वेचे ये मर दा है उदा सवर्गन वेचे पहुंच दा है ते सवर्गन वेचे पहुंच के फिर ओ परियान दे लाद व्याहन दे हन बहस्त वे जान दा है सवैस परकार दे उना जिमें के विचार बनाए जान दे हन उस मताबक ही कि जो में उन्हा राजन मन दी विचार सी जेकर आज असी इते मर जावांगे ए गंगा है तीरत है साड़ा जेकर इते इसी मरांगे जो पिछे सी इस गालश पष्टी करन करकी आया है गुरमत दे अनुसार कि उन्हा दी विचार की इसी पर गुर्बाने सानु की समझांगे है वसाने विचार गुर्बाने अनुसार पिछे कीती ही है सो एथे वी एही पाव है कि उन्हें सोच दे हन की इसी मरांगे से दे बहस्त वे जावांगे तो उते जाके इसी परियान वियांगे सोसे पाउत गुरु सहीब ने इद विजगाल जड़ी है बियान कीती है और दी सोच मताबक की राजे की सोच दे हन पूप पांचो बान जलावै बान देगो लसाम हे आवै तो पंजे राजे हन जो पहाडी राजे ने हो तीर जलम देने तो अपने फोजाने काठ इकठा करके सामने आए तब बचितर देश अस्तर प्रहारे शिनक बेख्या सकले हन डारे तो उस मेले राजक मारी ने अपने सामने अमदे सारे नू वेख्या है तो आपने हत्पाँ चाठ्यार फड़के शिनक बेख्या सारे नू जोण जोण के मार दोता दैव चितर पांस नियप मारे और सुबच ilit उन जोण हन डारे अनोख्य तरीक दिनार उन्हा पंजा राज्यानु मार मकाया ति हो सूर में उन्हों चोन चोन के मार मार के खुटन लगी है साथ निर्पत वरें तब चले जोदा जोर युद कर पहे इस परकार पांज राजे पहाडी राजे मर गए हन ति साथ राजे होर चले हन जो की जोदे कामदे विच बड़े ही महान जोदे हन कै है राज मकदेश वर को पे अंग बांग राजन पागरो पे मकदेश वर देश ते राजा बड़ा गुस्से विचाया तो दोहां देशा दे राजे ही उन्हा जांग ते मदान विचागे अपने पेर जमाले हन और कलेंग देश पत तहयो, त्रिगत देश एस्वर हूँ आयो तकलेंग देश ता राजा भी आया, तेसरा तिनना देशा ने राद जड़े हन, वोई कठे होके आये राजा काम रूप को तहयो, अमेत कट कली ने संगे आयो काम रूप देश्ता राजा भी आया अपन नाल ब्यांत स्यान लेके पम्चिया दार न राण सूर अन तह करेयो रावसास चकेयो इंदर थर हरेयो तो इन्ना सूर में आने कंगा दे कनारी आके प्यानक जुद कीता जिसनों वेके सूरज तंदर मात इंदर देवता भी थर थर काम उठे आंग कटे तरफ है कहों अंगरी बीर पर उचरत कहों टंगरी किस परकार प्यानक जांग हो रहा है हादगुरु ज्याक देहन की इस तरह सूर में जढे हान आपस देवच लड़के पेड़के उ मार रहे हान की कहे पासे सुर में किसे पासे हान लत्ताउंग ते कहे पासे उचल रहा हान स्रीरग के पास तुटके पई हुएने तटफ रहेने तर सारे सूर में हट करके जोद वेच पड़ रहे हन लेगिदड हन, गिर जा हन, वो मास लेले के जारे हन अडल बाल सूर मारे को पबड़ा हे के जो जत चहासंग हरे रथे तवहे के इस प्रकार राज कमारी ने गुस्से विचा के सारे सूर में मार मकाए ते जिदा वि मन विचाया जिसनों मान दे विचाया उदे पिच्छे अपना रात दुडा के मार दिता पैदला मेत विदारे अत चेत को पकर हाव रथी गजी हन डारे शेस्तरने कपरहर ते ऐस प्रकार बेंद ही प्यदला नूँ बड़े गुस्से नल मार या अने कार शेस्तरा दे नाल हाथियां दे समेथ रथ वहका नू मार सुटे या चाओ पैई सब तावत निर्प भाल ने हारे अमेत को पकर बसे कपरहारे ते राज कमारी ने उना सत्ता ही राजा नू आउंदे हुए वेखिया ते बड़े गुस्ते नाल उना दे वाल तीर चलाओने शुरू कर दे सेंदन सेहत सुट सब कहाए सेंद सेहत मरत लोक पठाए कोड़ियां दे समेत ही तीर चला के सब नो ही मार देता ते सेंद समेत सारें जम लोक पचा देता अवर अन्दर पत तब ही उठता है बांदे गोल साम हे आए ओस वेले हो राजे भी उठके दोड़े ते चोंड बढ़ा के समने यो लगे दस सो दिसन कुरुदत हवे टूके मारे मार बकर दे कूके तसा पास्यां तो ही उपड़े गुस्चे नाल टोटे के पए अधे मूँ तो मार दे ओ, मार दे ओ, रोला पाउन लग पए उन दिमें असी एस चिरतर दी विचार कर दे पढ़ रहे है पर हतगुर जा है, पर हतगुर जादे हन के सैन rather हैत मुरत लोग पठाए राज कुमारी ने सारन मार के जाम लोग पचाया है वो किसे सवर्ग देवज नहीं गए ना उना जे परियाना विया ही हुए हन जेता हो जेडे ओ सूर में हां राजे हन जेकर तो अपने तर्म दिखातर लडे हं दे जमें हात गुरु महाराजी क्रिप्पाना हड़ अने काह सूर भीर सेंग जडे हन जो दे हन जांग दे लडे हन शहीदिंगा पाया हन उपने तर्म दी खातर जुल्वन नो मटाउन दी खातर साथ दी खातर लड़े हन ओधा आखर शहीत होके साच खर्ण जांदे हन गुरु सव चर्णव जाके बिराजमान हम दे हन पर जिहडे कि एक और दी पावन लाहके कि एक इस्तिर नो सारी हांसल करना है काम दी पावन ना लड़ रहे हन वो कदेवी स्वर्ग वच नहीं जा सकदे कद नो अगल्गे जाके सोखनी प्रापत हो सकदे कईकर नो अपनी वाश्ना नो पूरे करन दे खातर लड़ रहे हन एक इस्तिरी नो प्रापत करन देने लड़ दे हन पर फिर भी उननेदे बहादरी न ह्रुस हैhm जरूर तरसाया है क्योंकि नी बहादरी दिना लड़े हन पर लड़के जम लोगी पुंचे हन क्यों ते मानता मनोर से जड़ा सी एक वाशना सी काम सी कोई केदी पलाई नहीं सी ते केदा ओदे विच ना ही पला सी ना अपने तर्म दिखाता लड़े ना जल्म रोकुन दिखा आतर लड़े लड़े ता एक इस्तरी वास्ते इस्तरी नू रापत करन दे लई तांते हाथ गुरुजी फ्रमान कर देने कि मित्तर लोग मृत लोग पाव जम लोग विच पहुंच रहे हन मार मरके अवर अनेर पत तब ही उठत हाए बांदे गोल साम है आए औस वेले होर व सनक रुद्ध तो हवे टूक के मार मार बकर ते कूक के बड़े गुस्ते दे नाल उटोट पै थि मूतो मारो मारो यह कूक दे हन दोहर बीर केत बांको रथी चितर केत सुरग्यान तूना दे विचो बीर केत बड़ा ही जवान सुर्मा सी चितर केत बड़ा ही सियना सी शतर केत शतर यमेट बिकट केत बलवान शतर के सुर्मा बड़ा ही बहादर खत्री सी बिकट केत महान बलवान सी इंदर केत उप इंदर तुझ चित अतको पबढ़ाए गीद केत दानव सहत तहां पहुंचे आए फिर इंदर केत उप इंदर तुझ एमाच बड़ा गुसा बढ़ा के अगे वदे फिर गीद केत दानव इंदर समेद ही लड़ाई कर नवास ते जंग दे मदान चुपंचेहन सपत निर्पत आयुद तहे अमेत सेनले साथ ताहे परे नाहिन डरे कड़े बड़ारी हाथ यो सत्य ही राजे शस्तर लाएके सैना लाएके ते बड़े ही निडार होके जंग दे मदान वेच टुट पई हन चाव पई शस्तर संबहार सूर मा तहाए जोरे सैन कवरट गियाए शस्तर लुस बाल दे होई सूर में तुरे ते अपनी सैना इकठी करके वो राज कुमारी दे सामने आपमचे आजुद हाथ बचित्तर तहे अमेत सुबट परानन बिन करे ते उनने अपने नोखे शस्तरा जे नो हाथ बच भड़के ते अनेका इसूर में आनू पराणा तो हीने करदता चाव पई बीर केत को मोंडे उतारे यो चितर केत कट ते कट डारे यो शतर केत शतरी पनकायो बिकट केत मरतलो कपठायो पथगुर महाराजी आखदिहान की उस राजकुमारी ने गुस्द विजा करके जो बीर केत नादा सूर मा राजकुमारी नो प्रापत करन वास्ते उदे नाल दो हत करन वास्ते आया है कोशेन पाला दे वेच ही उदा सेर लाद दिता है चितर केत राजे नू लाकत वड़ दिता ते शतर केत शतरी जो बहुत ही जंगी मद्धिया विच बड़ी कुशल दा रखदा सी उस नो भी आखर मार दिता है बिकट केत नो भी मार के जम लोक पहिंचा दिता दोहरा इंदर केत उप इंदर तुझ दोनो हने रसाए गीद केत दानव दे जम पर बहुर पठाए फिर उस तो बाइद इंदर केत ते उप इंदर तुझ ये दोहा सूर में नो ही राज कमारी ने बहुत गुस्से बचा के मारिया फिर विगीद के दानव उस नो ही मार के जम पुरी दे विच पेस दिता है सैना साथ हूं रिपन की कोप पर ही अरराए जिस वेले इस साथ राजे राज कमारी ने अपने हथी शस्तर फड़ के मारे उस वेले हथा राजें दी ही जो सैना सी बहुत गुस्से बचाई ते गर्द के जांग मदान वेच तोट पई पर उस राज कमारी ने शेती दे नाल ही सारे नुही जम लोक विच पहुंचा दता पाव की इतनी बड़ी गिंती में सैना सी सब तो पहला उसने राजें नुमारिया है राजें नुमार करके जड़ी सैना सी उकुछ पला शना दे में चही तबाह कर दती समत केत सूरा बड़ो समर सेंग ले संग ब्रहम केत ले दल चला उमड चली जान गांग फिर उस तो बाइद जिस बेले सत्ते राजें मर गए उमड़ी सैना भी मर चुकी सी फिर समत केत सूर मा वो अपने नाल समर सेंग ले लेके तुरिया ते ब्रहम केत वो अपने सेंग लेके एउं उत्शाद ना चलिया है कि जिवे गंगा उचल के वह रही होगे ताल के खाट बकर तुझ जोदा होते बस एक फिर ताल के त खाट बकर तुझ यह बहुत ही बड़े जोदे सन बोहत ही जंग विद्या देविच जंग करंदेविच जुद्ध करंदेविच बड़ी कुशलता रख देशान सो या आवत पहे तिये काल को प्रेख ते दोमें जने ही ताल केत ते खट बकर तोज दोमें ही योदे काल दा रूपतारन करके ते राजकमारी देवपर तोट पै हन चाओ पै दा नव गीद केत को ब्रहता काक केत तिहुँ लोग विखे आता फेर जहड़ा की राक्षिष गीद केत जिसनों के राजकमारी ने मार सुटिया सी उदा प्रहा सी काक केत क्योंकि तिना लोको बिविच घी अपनी फरब्बता करके जाने जान दा सी तिना लोको बिवद्ब के उसन्म जाने एंदे सी करूर के तदानव एक तईयो लीने अमे त दैंध दालेया एऊ फिर कुरूर के इतना दा एक राक्षिश ओ भी आपड़े नाल बड़ी साना लेके पहुंचिया सवया काक तुझा करको पतही शिनान परेयो करवार निकारे उस तो बाइद काक तुझा जड़ा सी जो के राक्षिश गीत के दप्रासी उबड़ी छेती ते नाल ते गुस्से मेच करपान काड़े के पहुंचिया है सिंग सला सरदू लसली मुकसाल तमाल हने एकारे ते उदा जो काक तुझा है उदा जड़ा मूँ है वो शेर शिला ते साप वरगा सी वो ऐसा प्यानक सूरमा जड़ा जड़ा मूँ के साप सेर ते शिला वरगा है वो किलकारिया महरदा होया जंग मेदान में जा पहुंचिया सवान सरंगाल सुरान तक सीस तुझा रथनाग तरा तर पहरे ते काक तो जाने की गीता के उन्हें अपनी शक्ति जे नाल कुटे गिदड़ वज्जर राथ ते साप अधिक दी तरती उपर वरखा कर दती अपनी शक्ति ते नाल मौ सारे कुटे नी सैना पे जी गिदड़ा नी सैना पे जी ते वज्जर राथ ते सप अधिक पे जे उजा करके राज कमारी दी सैना नुमार सकन ते उराज कमारी नू निर संके निडार होके वर सके यो बर खे ना बते हर खे रे पे आन दसों दिसते पबक हरे ते इस परकार इना सारें दी ही पावगी दड़ वज्जर राथ सप ते कुटे आधिकान दी वरखा करदा होया उख काक तुझा जेड़ा है दसा पासियां तो ही डरवनी हसी हसन लगा दोहरा माया देंट पसार के पुन बोला इमबैन जो तस्यंबर जीत तो हे ले जाहो निड़ एन तो इस परकार अपनी शक्ती ता पसारा करके ओ देंट आखन लगा राज कुमारी नो आखन लगा काक तुझा कि मैं तो हानू इस परकार स्वंबर देवेज़ देत करके अज अपने कार लेके जावागा सेवईया राज सुदा करको पद ही शिनसा महवे हत्यार गहे तो काक तुझा ने यह अपनी शक्ती पसारी तो उद तो इस परकार बूली मारी ता राज कुमारी नो उसे से नहीं गुस्से विचा के उदे समने होके हत्यार पड़े बलवान कमान कोतान हने कब राम पन जत मैं जो चहे जहत्य गुरुजी आग दे हने कि उसेने कास कास के कमान दे विचों तीर शड़े तो जड़े जोदे बड़े ही जोदे विद्या रखन वाले सी बड़े ही निड़ डरता दे नाल जंगी मदान देवे जूज रहे सन उन्हा सारियां जो देनू तीर देविचों अपड़ी कमान देनाल तीर शड़ शड़ के कुछ पलान देवे चही खत्म कर दे सारे सूर देयां तन के तन में यह पांत लगे नह जात कहे तो उन्हा सूर में ते देनता नू तीर इमें जाके लगे कि जो दस्ते नहीं जा सकते अव लगते हैं सार ही उन्हा देनता ते सूर में तीरा ने प्राण खिच लए मनो इन दर के बाग अशोग बिक है फलवारन के फलफू लह रहे ते जिवें के उस राज कमारी ने उनना सूरमिया अत देंतानी सैना पर अपने तीर वराई हन उसारा नजारा इमें लाग रिया है कि मानों कि इंदर दे अशोक बाग वेच फलवाडी नू फालते फोल लगई हो मन यो मन मोहना दृष बनेया होया है काड किरपान महा कोपके पटकूद परे सरदार करोरे किरपानानों कड के सूर में बड़े गुसेद नाल मदान वच कुद पेहन बाल हने बलवान कने एक फांसन सो गह के चकच होरे जहडे मर चुके सन ती उनना जे वगरों होर सेना जड़ी है सूर मिया दी वो वद के जग मदान वचाई ते राज कमारी ने सारे सूर मिया नो इको पलते विची मार देता ते एको फांसन नाल ही साज नो फड़ करके चिंजोड सुटेया साज परे कहुता जगरे गजरा जगरे शित पैसिर तोरे तो इतना प्यानक उजद होया है कि किसे पासे काठिया हन कोड़े या काठिया हन कोड़े किसे पासे हन हाथी किसे पास तरती उपर डिग्गे होई हन अतीरा दे नाल विन्ने होई शट पटा रहेने लूटे रतीरा कफूटे कहुँ बिन सवार फे रहे हिने मामन कोहरे ते किसे पासे रात तुटे पैये ने अधे किते बिना सवारान तो ही कोडे जेडे ने वो हिनक रहे सी चाव पई जे पाट में तको पकरताई ते विनतानों हवैस वर्ग सदाई तो जेडे सूर में बहुत गुसा करके जांग मदान में चाए सी उनको जे पाल देवे थी राजक महारी ने अपने तीराना वेन करके जांप पुर देवेच पहुंचा जता है चाट पाट भी कट पलिट जे लरे काट काट मरे बरंग नान बहरे तो जेडे जेडे सी गे जांग मदान में च जिनना ने युद करना सी उपचारां कर देहना अपस गल्ना कर देने कि जेडे सूर में ता अपना सरीर छटगे ने इस मदान देवेच क्योंकि जेवे उनका दे सोच है कि उए गल्लन लाएके चाले रहे सी कि गंगा दे के नारे साड़ा युद हो रहे है इतर दी पवित्र है जेडा इते मरेगा वो शिद्धा ही स्वर्गा नो जावेगा जिवें उनका दे तर्मदे नु सार वे चार बढ़ ने होई सी जो सोई दे हान गी जेडा आज दे मरेया है उदा सब्वर गनु पमचेया है ते जड़े सूर में बड़ी फुरती ते नाल जैंकित मदान वे जूज जई हान ते उन्टा न향 जाके परीयाँ नो व्याया है उन्टा दे वियाह परीयाँ दे नाल होए ने मान पम्दे ऐशो अराम उननों पोगण वास्ते मिल रहे हन जे पट बिमखाव होए मुए इतके पहेना उतके हुए ते आखदे ने इस जेडे सूर में जांग मिदान मुझे देमख होएने जेडे आयता सी जांगर नवास ते पर ढरते मारे वाबस मुड़ गएने उननों नाता इते मरके नाता जांग दे मदान लड़के मरे हन जिस करके नाता उपर लोग दे रहे हन ते नाही लोग दे पहँ जड़ा सूर मा जांग दे मदान विच्चों मूँ शिपा के पाद जावे जा डर के पाद जावे सांसार भी ऐसे हैं सूर में अनु फर लांता पूंदी तुही का दे सूर में हो कि तुसी जांग दे मदान विच्चों डर के पाद जाए हो बहुत लांता पेंदिया हैं ऐसे हैं योदे अनू जो जांगमदान विच्चों दरके पाज़ा बन और फिर जोदे कहून दे सूर में कहून दे हाकदार नहीं हुन दे ते इसे परकार यो गल्ला गर देहन कि जेड़े ते हून बेमुख हो गएने ते डरके पाज़ गएने नाता उनानू सुवर्ग दे विजहां दा मौका मिलेगा ते नाहीं उनानू हुरा प्रापत हो बन गियां जिस करके नाता नानू संसार जी वड़ाई प्रापत होई है ते नाहीं सुवर्ग दे जाके ऐशो अराम मिलेने गर्ज परान बीरन जन दे द्या जुन्द पी स्वर्ग जन गए ते आख दिहान की पर जड़या सूर में आने बड़े ही जोश नाल गर्ज गर्ज के जांग कीता ते फिर अपने प्राण छाटे के स्वर्ग लोग नू गए हन उना नुमान पहंदे आशो अराम प्रापत होए ने क्योंकि एक गुरु सेहव जी ने उना दे वलो गल्ला कीती हन की उते महोल जड़ा जांग दे मदान वेचे कीमे दबड़या होया है क्यों इतने वद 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 के लड़ दे हन क्यों सोई दे हन जेकर सिये थे मर जामांगे हाटा मरना असा फ़ल ने जावेगा पर असल दे वेच ननु तरम्दा शही सब्दा मेंचे ग्यान नहीं उन जेकर कोई दसम गरंदी वरोता करने वाला वरोती यड़े हन जेकर ओ इनना पंगतिकन उचोक के ए आखन पि इते वेता ए लिख्या होया है कि जहड़ा कांशी तर्दियों पर जाके मरता है जहां गंगा जेके नारे मरता है उस वर्फ नु जानदा है जिस गर की एते हिंदु तरम्दी प्रोड़ता करदा है इस कारे गुरु से अब दिपानी हो ने सकती यो शंका पादेवन फर होन से विस्थार दे नाल इस च्रिद्दर नु पढ़ रहे हैं तासा नु पता मुलड़ता हा रिदो ने साव से गरे जो दे हनो सोर में जो लड़न वस्ते आए होये होने उंगे ईव पावना लच्कर की जंग करदेगी हुग्म हो सोज़दे हम जेकर ज़ेत जामांगे तह प्यादा मरना अ सपल नी जाना तो आघ्त कि नटउं नहीं पावके हम ऑु गुरु गरंसाय महारादी दे वेच्वी इशब्दा दी जो प्रोडता है श्पष्टी कर देड़ाई गुरु गरंसाय महारे पावन बाणी वेच्वी गीता गया है यह सी पिछे विए ना गलंचंगी तरब स्थार ना समझे के आए होएं इपकत कबीर जी आख देहाने तेर छड़द बने प्रांड छड़द दे देवे तो और कदेवीद उपर स्रापदा कोई असर नहीं हुंदा मांकि हडंबे तरती आसी है जिन्हों स्राप में लया हुए है पर शित्ते प्रमेशर दानाम आजंदा है वाहिगरूता नाम आजदा है उस फिर ए किसी आम भी देवते श्राप जड़ा है उकामनी करदा और इस तो उल्ट जेकर कोई ये कहे कि मैं कांशी तरती जाके मरा जहां गंगा तीर तो जाके मने सरीर छाड़ दवां ते मैं सवागनु जल्या जावांगा पर मान जड़ा है उकोंबल ना होवे मान देवचे वह गुरुदा न सामना वस्या होवे सारी मर बुरे पाप कीते हों माडे कर्म कीते हों मं ते कहें कि मैं आखरी पलान जाके उठ़ी जाकी पनसे रटदमा ति मैं स्वर्गनु पंचांगा ते कदे हो ही नी सकता इस सारी गलांदी योश पश्टी गरन है थाटगुर पिता जी ने गुरुदा बांगल साही महरे पामनबानी चीता हुआ है तो जो तो दे सूर में जेड़े हैं वह अपनए तर्म ते अमसार जो विचारा अखदे हैं गल्ला करते हैं उन्हों विचारां है वो गुरुष से अफ़ी खोल करके दृसानें हुआ नहीं किम्न ता महावल बनिया हुआ है दोहर जेन इस्तरन जार अगन मैं प्राहन आपने दीन तो फिर आपने हन योँही गला गर देने की जिनना दो करवाले इतने मर गईने उना दी इस्तरीयन ये व्राग दे विचाईयां की उना दी मढिया द नाल ही आपने आपनों आगला के सड़ गईयांने उन्हा अपने प्राण देखतेने सतियां हो गईयाने चगर बरगना नते तहां शीन पतन कहलीन ति उन्णण ने अपने पती देविया परियान आलिनी होण देने उन्हा लड़ चगड़के अपने पती जड़े हानु आपरियां दो कोलो खोही लちゃने योगी अपने पती वास्ते आपड़ा आप चूं साड़िया है कि उन तो बगैर अपने पती तो बगैरों रहा नी सकतियां पर हुन गुरुगरंसे महारा दिवितानों इस गालस पश्टी गर्ण कर देने जिमें ए हथगुरा ने ओन तो पहला जो एक रिती सीगी सती पर था ए बहुत ही तेजी नाल जड़ी सी संसार उजबाद रही सी लेकिसे इस तरी दा पती जड़ा से टच्छाई गर जान्दा सी ऊदिय कर देना इस तो उल्ट जेकर कोई कहई दी कारवाली मर जावे ऊदा पती नाखर दा नहीं तो एजड़ा तक का यड़ा सी गा एक और देना लही हुंदा सी तो गुरू सहब जी ने समझाया कि सतियां ओनी आखियां जादियां जात साथ वेच काइम बीबियां ओनी कहियां जा सक दियां जो कि अपने पती देना उधी बादउधी हुई मढड़ी दिवेज़ा जादियां तीसरे पाद चाषरी गुरू अमर दास्टी बचन कर देहां कि सतियां अहए ना खियं जह मढ़एं लाग जलाने खद्गूरू जाग देहां कि सतियां उनी कहियां जा सक दियां जो की मड़ीयां वी छुप है की मर जांधियां हान अपने पती दे नाल समाज लोग को लाज राख के जी में उम दर वाजबनियां होया सी जी इस तरी अपने पती दे नाल इयूं मर दी नहीं ओदा अपने बती न सच्चा प्रेम नहीं जाओ अपने तरम देज़ पर पाकर नहीं ते समाज भी फिर ऐसी ओरतनों चंगा नहीं समयदा सी ते लोग को लाज राखदे हो यां पामे दा मन ना भी करदा हो बेस तरीदा उनों फिर भी सड़ना पेंदा सी बिल्कुल ऐसे प्रकार फ्यादगूर महाराजी ने ये स्कुर आजादीया हान जाते साथ तरफज़ पर पाक ओबी बीबी कहिं आजादीया हान जो अपने पती देवे छोड़े वे जुम्दिया हान जेकर उदाबती कोई प्रमादमा जोबे पाने अमसार सांसार चला जान्दाए है वह बीबी सती आखी जावेगी ओही जमाई दे वे सि देखे और अपड़ी तो इलावी इसे हो रधे वाल अख्र पोट के व्यक्री nosti किसे वज ऑल मांद वाशना रखे वेख नहीं सबुब को अपने पतित्रमद विचेहीं कायम रिइनदी है ख़्यापनेपपद शोड़ए वे जीम्दी है तो वह गुरुदा नाम जापके अपना जन्म सुखाला बिनंगी है ओ हाना सल देविचे सती इस्त्रियां ते गुरु सहब ने चंगी तरह स्पष्टी गर्न घर के दिरखाला है उन्हें एसे प्रकार एक होर उदाहर नम्दी है पगतकबीर जिदा भी होंदा है गवडी पगतकबीर जी पावन शब्द है गवडी रागदे वेचे ते पगतकबीर जी आगदे हन की सूर के सानम करणते ढर पै सती के सांचाय पांडे पगतकबीर जी आगदे हन की सूर मा नी हो सकदा जो जंग दे मदान वे जानटो डरदा होए जो आया तो हुवे जंग कर नवास ते पर जंग दे मदान जानटो गुरहच करे तजिके ढरे तो सूर मा नी हो सकदा जिमें के इसे विच रतर दे वेच्वी गुरु साहब ने दरसाया है कि ओ जो उसूर में खड़े ने उगलां गर दे ने कि जेड़े थों वेमकों के ड़र के पाज गए ने उनों से सार भी लान था भावेगा ते ना मर के सबर्ग में जा चुके ने जा सके ने उना लोक दे हुए तना पर लोक दे इसे परकार पगद कबीर जी व्यादिहान की सती के सांचाए पांडे उस तरी सती नहीं हो सकती जो कि जिदा स्थमा आया हुए पती नाल सडन दा तो अपने कारदे पांडे टींडे सांबी जावे तो आफ सती के में हो सकती है सब्सक्राइब करें सिर्फ द्रिश्टाइब मातर समझाओन वास्ते इस शब जड़ाची पगद कभी द गौणी रागदे विच्छ उदेच पगद कभीर जीने ए समझाओना कीता है कि डग मग शाड रेमन बावरा अब तो जरे मरेहद पाई यह लीनों हासन दावरा जी पगद कभी जी इस शबद विचानों एदर समझाओना कीता है कि देखकर है मनुख तेने मनुखा जनम में लगया है तो इथे आके हून तो डोलता फिरें विश्चे विकारा लगा फिरें रबदा नाम जपन तो डरें गुरेश करें अपना समाह यड़ा है व्यार्त करी जामें तो एक फैदा नहीं कि एत्ता हुन गुरु वाले भणके तो गुरु से दांतां साजीवन बिताउना ही पैना है उदाना देके समय अब देहन कि वो सूर्मा का दा जो आया जांकर नमास ते बाल लड़न तो डरी जावे वो सूर्मा नहीं हो सकता यसे प्रकार ओ इस सब्सक्ति नहीं हो सकती उधारन देना समझा होया है उधारन देन वास्ते एक समझे ओना त्रीका है द्रिश्टांत मातर को यह नहीं कि ओपगत कभीर दियों सगाल दी हमें आतकार देपाए नहीं हैसा नहीं सो एस समझे नवाले एड़े हम देहन गुरुमा का प्यारे उस सब्सक्ति नहीं होने सकती नहीं है कि चोटी अगलवालो कांदा एक कम है जिम्हें के संत मस्कीन दीवी आखे कर देशन के दसम करन दीवरो ताही लो कर देने जो बहुत ही चोटी बुद्धी ते मालक है जो गुरु जो कि दसम करन दीव बाणियों समझन तो असम राथ हन जिदानों समझ वजनी अमदी उफर शंके करना शुरू कर देने कि एक हो सकता है तो एक ही में पर ए मैं बेंती करां कि हाथ गुरां दीवानी जड़ी है यह अगाद बोध है आम नोकदी को इसम रथा नी यहाथ गुरु दीवानी नू सम समझा सके इता गुरु सहब दी आप तरस करन संगतानी बक्षिश होवे सा संगती किरपा होवे तांचा करके हाथ गुरां दीवान गुजे पे जड़े हन वो समझ वे चमदे हन सुक्यम कि महा राजी ने जर्चरत्रों पाक हैं जिनने भी बानी लिखी होई चार सो पांचरत्र हन महा राजी ने आंतों जर्साया है जिमसीरोजाना शिरी रहरा सब करदों पढ़ देया एक चौपी पढ़ देया कि अडेल हट वाहिकरू अडेल लंदा है अडेल शांद जिसी पढ़ देया कि सुने गुजो जाहे सरसना पावई सुने मूड चेतलाए चतुरता आवई दो ख़दर दपाउने कटना तरनार के रहें वो जो याकी एक बार चाओ पाई को कहें एट वेच जिड़ अडेल शांद है वो एसे वावटी चृतरू पाख लाए से बंदद है चेतलो बढदा विक्यों नहीं होजए ओसुनों रजावगी उदेवीच स्यान पाजावेगी सब्सक्राइब करते हैं जो गुरु सब्सक्राइब करते हैं तरस करते हैं तो फिर साथी समझदे विचांदा है सो रहो बचार जो सी जरतर दी बचार है वसी करना करिये पर साथ संगदी ये बेंती है जरूरी कि जिहड़े दस्म गरंदी विरुता करने वाले ने उन्हों तो जिसे प्रकार स्चेद रहना है क्योंकि ओ केवल एक अधि पंक्ति फाट करके जो महाराज दी पामन बानी है वो इमें होवेगा तो श्रीकुरु गरंसाय महाराज दे में जबिर अगने का पंक्तियां हन जेक शबदी एक पंक्ति ले लिए जिमें कैसी पड़ाई है कि सूर के सानम को रंते डर पै सती के सांचे पांडे फिर एक आलों नो एई पंक्ति चोक के आखन गे शबदा पूरा प रोता कर दे रहेने यह सका कि पगत कभीर दी बानी होई नहीं सकती कानों फेरता है गुरु गरंसाय महाराज दे प्शंका करनगे करते भी परेने इस करके खालसा जी आप आनों सिर्फ सचेत होन दी लोड़ा है तकि से एरे गयरे बंदे को लो पुच्छन दी लोड़ नही कि महाराज दी बानी इस हाथ गुरा दी ही है यहनु पुच्छन दी लोड़ नहीं सो आप गुर बानी पढ़िये बचारिये समझिये ति आपने आप सानुन गर्ला जवाब जड़ा है हो मेल जावेगा साड़े हाथ गुरु समराथ हन ओना गे बेंती करिये सारे गल्ला देन इस्तर नजार अगनमय प्राण आपने दीन चगर बरंग नन देता हां शीन पतन कहलीन ति ओं फिर सूर में आग दे हन प्रिया नाली होन देन गियां तो चगडा करें पटी नो खोलियन गिया चाओ पई ऐसे बाल बीर बहु मारे सम्म्त सेंग यादे कहान डहारे इस परकार उस राज कुमारी ने बड़े सूर मैनो मारे या सम्मत सिंग बड़ा ही बलकार योदा सी उसनु मार सुटेया समर सेन राजा पुनहये ताल कीत मतलोक पठेो फिर समर सेन राजा फिर ताल कीत तरक ओनादोहा नूही मार के जमलोक पचाया है ब्रहम केत के पुनहान दीन कारत के تूझकू अबाद गीन है कुरूर के तदानव तब तहयो तुम्हाल जोद तेह ठावर मचायो उस्तो बाद कुरूर के तदानव राक्षिश वह भी आप अंचिया ति उसने जांगमदान प्यानक जुद मचाया है कौल के दानव उठतायो कमठ केट चत अधिक रसायो उस्तो बाद कौल केट कौल केट पापकी सूर दे मूँ वाला जिदा मूँ सूर भर्गा है कमठ केट और कच्छू देनाव राक्षिश ये दो में राक्षिश जड़े हन ये बड़े ही गुसा लेके मान वेच आई हन केट लूग चला दल लाके कोट सेट केट करो तन तैके फिर लूग केट और जो उलूदे मूँ पाद राक्षिश सीगा तो कोट सेट ये दो में ही राक्षिश ये भी बड़े गुसा लेके मिलांदे हो तो रेहन गुसा तांक हन दे हन की एक इस्तरी जड़ी है वो बड़े बड़े राक्षानू बड़े बड़े राजन मारी जारी के ते हाथी नहीं आ रही ते इसकर गुसा खाके उठ दे हन की असी मरत हां ते इस्तरी हो के हन मारी जा रही है ते इसकर गुसा खाक खाके हन दे हन कौल केत रे तबे संगहरा कोत सेत केत मार ही ढारा फिर कौल केत उसनों में इस्तरी ने पावराज कमाय उससे विले कतल कर दिता कोत सेत बड़ा गुसा खाके आया सी उसनों मिंटा में चीह वड़ दिता कच्छप केत गदा गह कहयो केत लोग मरतलोग पठायो फिर कच्छब केत जो कच्छु देना वाला देंसी राक्ष सी उसनो राजकमारें गदा फड़ के मारेया ति उलूक केत उसनो मार के जम लोक पे दिया है दोहरा ताको जो दब लोक कर कवनसो पट ठेहराए ति राजकमारी देस प्यानक जो दनो बेख करके कोई भी सूर्मा होन ओदे अगे टिकदा नहीं सी सारे डार चुक्ते सान की कोई भी सूर्मा एतना मरजी बड़ा तो बड़ा राक्ष चलिया जावे ये राजकमारी किसनो पिकल नहीं दिंदी खेदे हाथ नहीं अंदी सारा नुहीं मारी जा रही है जे सकार की होन सूर्मे जड़े हन उदे सामने जान दो कबरम दे हन जो समो है आवत पया जम पुरदिया पठाए तो जड़ा भी हिम्मत करके सामने आया उसनो ही राजकमादिने जम लोक पचादता सवया कोप अनेक परे अमरार दन आन परे कर वहरे योगहरे फिर आखर ऐसे योदे जड़े हन उद राजकमारी सामने आये जेहडे सूर में देवतनवी मार देंडे समर्था रख दे सी वह ऐसे सूर में तलवारा काट के गुसे नाल जांग दे मदान वे तुटके परे हन पट्ट से लोहा थी परसे अमता उद लेकर कोप परहारे उनना लोहे दिया पटिया हत्था वेचने का प्रगाद शस्तर लेके जुद वेचवार कर लगे हन नार सबार हत्यार सुरार हकार हने नहजात बचारे तो राज कमारी ने ओ ऐसे सूर में जो देवतन वी मार देने समर्था रख दे सी उना सारे नोहीं ललकार के मारे आ तो इवे उना दी लाशां टीर लगा दे हन कि दिना दी गिरती में नहीं गिनी जा सक दी केल बसंत बड़े किलवार मनों मदचाक गरे मतवारे तो राज कमारी दे शस्तरा दे फट खा खा की उस हूर में एउं डिगदे पई हन जो में बसंत रोत वे शरापी के शरापी मस्त होके डिगदे हन दो हरा है गहरती बादी कने जो दा हने अने एक तो राज कमारी ने राथ हाथी कोड़े तो और अनेका ही सूर में नुमार के तो कन्या पाव और राज कमारी सुवंबर नू जट गई है जीत सुवंबर न रही पूपत बचाना एक क्योंकि हून कोई भी होर राजा बच्या नहीं सी जो की ओ सराज कमारी दिनाल शुद करदा इस करके सारा सुवंबर जट चुकी सी बादन की बादी परी बादन बज़े अनेक तो फिर बहुत सारे कोड़े जड़े सी उजाग मदान दे विच उमें खड़े सन देड़े सूर में उना कोड़ें पर सवार होके आये सी उन सूर में अना अकर मर चुके सन तो कोड़े हुएं सन तो कई परकार्दे वादे वज़े लगे बेसेख बहुत बरसे तहां बचान बादी एक फ़र ओर राज कमारी ने उना कोड़े मुचे भी किसे कोड़े जिम्दा रहनी दिता ते बहुत सारे तीरन नी वर्षा कर गे ते सारे कोड़े मार दिते जाओ पई देत दे जमताम पठाई भारी सुपड़ सिंग की आई जिस बेले उना राकशा नो सारे राजिया नो राज गमारा नू मार जाम लोक पचाचु की सी फिर होन सुबट सिंग दी बारी आई तेह तरे कहा आये तुम लरो केख बहार मार मोह बरो राज गमारी होन सुबट सिंग्न उमाखँ लगी कि जाता हून आक तुसी मेरनाल जग करो जा फिर अपनी हार माने के तिमिरना व्या कर लगो सुबट सिंग जा बैयों सुन पायो अधिक जित मैं को पबड़ायो फर सुबट सिंग ने जद इस सुनेया तमांच बड़ा गुस्से बचा गया वाखन लगा कि मैं एक इस्तरी तिनाल युद कर तो डर्दा है मैं का युद तरियात डर हूँ या को तरा समान यह बर हूँ वाखन लगा कि मैं डर कि दना व्या कर लवाँगा इवे नहीं हो सकता कहूं मत गयवर गर जाही कहूं पाकरे हैं ही हनाही फिर एक बार जंग दा मदान मच्या है किसे पासे मस्त हाथी गजरेने किसे पासे नो कोड़े हिन करेने शस्तर कवाच सूरा कहूं कस है जो गनर उदर खपर पर हस है किसे पासे सूर में अपड़े शस्तर कास रहेने ते किसे पासे लहू पीन वालिया जोगनिया वो खपर पर के खोश हो रही आसान सवाईया सिरी सबटे ये सबड़ो दलले उमडेयो गह कहा करया जुद बांग के सत्गुरुजी बजन करदे ने कि सुबड सिंग भी अपने हाथ विच सोने शस्तर लेके ते अपने भड़ि सैना लेके जान्ग मिचाया है बीर हठी कवची खडगी परसी सपाई सरदार ने सांके तो सुबड सिंग दी सैना दे विचर योदे ने सूर मेंने हु बड़े हठी हन तलवार तारी जिन तलवारा पहनियां हुईयाने संजोता री संजोवा पहनियाने एसे सूर्मे ने जो सारे अंदी ही निशा करवाउन वाले ने एक अटरे एक यान अरे एक जूज गरे ब्रन खाये तर्या के तो कोई सूर्मा तटाद जान्दा सी पर कोई यड जान्दा है तो कोई जांग दे मदान विचराज कुमारी दे शस्त्रा दिनाल जक्मी होके डिग पैंदा सी शार चड़ाय कै अंग मलंग रहे मनों सोए पिये बिज़िया के ते सूर्मे शस्त्रा दापाट खागे यउँ डिग दे हन कि जिस परकार कोई पंगी जड़ा है मलंग पांग पीके ते स्वाह लागे डिग रिहा होवे जाओ पै ऐसो अभी रखे तह परेयो एक सुबट जीवत ना उबरेयो ते सूर्मे अंदा योद यड़ा सी ओ गह गच लड़ाई विच बदल गया पाव एक दूसरे न पूरा मुको जोरी हो रहे हन एक दूसरे न मारक पा रहे हन ते एक भी सूर्मा आखर जांग मदान विच जांग करता हुआ जूंदा नहीं बचया दस हजार मत ते गजमारे बीस हजार बरबाज बदारे ते जांग दे दुरान दस हजार हाथ थी दभी हजार सुधर कोडे भी मारे गए तीस एत पैदल कह मारेयो ते सलाच रत हनडारेयो ती लाक दिकिन्थी पैदल जड़ेसनों मारे गए ते ते लाक राथ नष्ट करदते गए दवा दसलाच रत्थी अतमारेस अनगन दिसंगारस ते बारा लाखा रथी अजे अनगिन धी महा रथी ओवी मारे गए हान दोहरा सुबट सिंग तनहा बच्चा साथ ही रहान एक पर आखर जिस वेले सारे ही मारे जा चुकी हान उदी सैना मारे गई राथ कोडे रथ वाहक राथ नुचलाओन वाले महा रथी सारे मारे गए सुबट सिंग ला रहा गया कोई हाथी नाल बच्चिया नई है गया राथ बाजी कने राथ काट गए अनेक ते अनेका ही राथ कोडे ते हाथी ओवड़े टुके गए कोई भी बच्चिया नई चाओ पई दोंद जोद द्रेय पत हमचायो नरकान दिनस निससराने आयो ति ओस राजकुमारी ने फिर अपने होण वाले पती नाल सुबट सिंग नाल बड़ा ही प्यानक जोद मचाया जिसनों वेखन वास्ते सूरत चंदर मामी लड़ाई दिमदान विच उत्तर आये हन ब्रह्मा चड़े हंस परे आये पंच बदन हूँ तहां सुहाए तो ब्रह्मा जी भी हंस उपर चड़के वेखन वास्ते आये तो एस परकाज जांगदा नजारा है वो बड़ा ही सोबनीक बणया होया सी एक स्टर्च कर देवन वाला की पतनी जड़ी है वो अपने होण वाले पती दे नाल प्यानक जुद कर दी पई सी तर्या कॉमल पे अबान प्रहार है जैते थाहे मार नहे डार है और आजुक मारी अपने होण वाले पती सुबड सिंग नूँ कॉमल कॉमल तीर मार दी सी ए सोच करके कि किते ए तीर राजानु जाके वाज गई तो किते मारना जावे लगए बस सिखके जिन पत मरे मुह पैठ पावक महे परे तो ए सोच राख के कि जेकर मेरा पती मेरा होन माला पती ही मर गया तो फिर मैं नुवी दिना लागवे सड़ना पवेगा तो मैं इसनों मार नहीं सकदी चार पहर ने जपात सों लरी दो हुआन बस एक बरिष्ट बहु करी चारे पहर अपने पती न लड़दी रही उरा दिन दोहान तीरा दी बड़ी ही वर्षा की थी एद्रों सुबट सिंगने मी उद्रुराज कुमारी ने मी तब लो सूर अस्त हवय गयो प्राची दिशा चंदर प्रगटे यो ती उसम में तक दिन बतीत हो चुका सी सूर डुब गया ते पूर्ब वाले पासे चंदर मा परगट होया दोहरा हकाह की आवह पहो रहे उसब टको ना है ती एक बार फिर एक दूसर न वंगार के प्यानत युद होया ते कोई भी सूर मा बचया नहीं जो द करत आथ ठकत पहे रहत पहे रहनमा है ते सारे ही आपस दे वेज़ जंग गरदे होये लडाई दे मदान वेज़ी ठक टोटके लेट गए हन चाव पही लगे बरनन के काईल पहे आतलार अदक स्रमत होया गए उन जखम लगण दे नाल सुबड सिंग तिराज कुमारी दोमें जखमी हो चुके सी तो बहुत लडाई करन करके ठकवी चुके सन आव हबिखे गरे बिसंबारी करते कि नहों किरपान ना डारी दोवे जड़ें आखर लडाई दे मदान दे वेज़ चडिग पे पर किसे ने अपने हत्थों किरपान नी शड़ी पाव की ये अपना निश्चा ने शड़ेया कि ये जरूर है कि ठाक टोट गए हैं पर जंक करन दी पावना जड़ी है वो वेह बनी होई सी किसे ने भी एक दूसरे बासो हार नहीं मनी सी दोहरा प्रेत नच है जुग है हस है जम दुगगी दफरा है ने ससिगरी मूर्शत रहे दूहू रही सुद्धना है ऐसा प्यानक महाल बढ़ेया होया सी जांग दे मदान वेच जो प्रेत सान नच रहे सी जो गणिया खूण पीन वालिया हस रही आसान नहीं तो गिदर ते गिर जांग वो मास खांदे होए फिर रहे सी तो सारी रात ही जो सुबट सिंग है तो राज कमारी भी होश होए रहे दूवानों ही अपने आवदी कोई होश नहीं सी राज ची देश रा प्रगटेया पई चंदर की हान फिर अखर सुवेर होई तो पूर्व बाले पास्यों सूर निकलेया चंदर माशिप गया पूर्ण पात्त त्रियरन को उठे अधिक कोप मानठान दोमें ही पती वदनी बडाही गुसातार के मानदे वेच लडाई करन वास्ते उठे हन आठ जाम दो उठ कर लरे तूकत तान तरानन के चरे दोमें जणे ही पती पतनी आठ कडिया तक लड़ते रहे तसमजोमान दे टोट जान करके उना सरी नो हून जखम मिघ लग चुकते सान सरी दोपर पाहनी सजोमा डोट टोकी आजान जश करके वेधरों तीरा तिन आल तलवारा नवार हून दे हाउ करके जखम मिघ हो चुकते सी अधिक लराई दूहों मच्चाई अथियो सूर रैन होवे गई तो दोहां नहीं दिन विखे बड़ा युद गीता फिर आखड सूर डोब गया दे रात हो गई चार बाज बिसक्कन त्रेया मारे रत के काट दो चक्डारे राज कुमारी ने जेड राथ उपर बैठ करके सुबड सिंग राज आया सी उधे राथ जिरोन माले चारे कोडे ही मार सुटे तो राध दोमें पही जेड सानू भी काट दिते नात तुझा काट पूम अगर आई सूत दिया जम लोग बठाई तो अपने सुबड सिंग पती दे चंडे नू काट के तरती उपर सोट दिता तो रथ वाहक नूम जम लोग पचादता सुबड सिंग कहए पून सर मारेयो मूर छत कार पृत्वी परडारेयो तो फिर उने सुबड सिंग नूमी तीर मारेया ते बेहोश करके तरती उपर सोट दिता बेन सुबड पहे ताहे लखली नू आप अबेयक तेहत्रय को की नू तो जदो उने अपने पती नू बेहोश होया बेखिया तो आप एक आम इस ते रूपतारन कर लिया कि पहला और पूरा जोदा बणी होई सी शस्त्र पहन करके जंग कर नमास ते पर होन से सारे शस्त्र इक पासे रख दिते ते एक आम इस ते रूप बना करके अपने पती दे कोल आई राथ दे उतर बार ले आई कान ला कर बात सनाई अपने राथ तो उतर के ते उकन्या पानी लेके आई ते अपने पती दे कन्ना दे कोल आखे आखन लगी सुनो ना त मैं त्रिया तिहारी तुमको जो प्रानन ते प्यारी आखन लगी है मालक सुनो मैं तुहाड़ी पतनी हाँ ते तुहानू मैं प्राना तुमी प्यारी हाँ दोहरा जालसी चे जागत पहो आत तानल लागे कहे इस वेले पानी दे शुटे सुबड सिंग दी अखान दे पर मारे तबाँ जखमी हालत वेज़ु सुबड सिंग होश मिचाया पलो बरो खाल ले अखाल को कच्छोना चीन आ जाये पर होण सुबड सिंग दे मान विच पला बुरा दुश्मन मित्तर इना दे कोई भी मान दे समझ नहीं सी उसनों कोई फरक नहीं जापया जाओ पई तर्या कोई ना मजब आ सुन पायो कूं मतक कायल बचन सुनायो जसे वले इस्तरी दी याँ गाल सुनी ता सुबड सिंग को मिके जखमी हालत वेज़ु जही उस इस्तरी दी पावर राज कमारी नू तान तान कर करी बड़ाई किहन मेद इह ठा तूम आई पाखन लगा है राज कमारी तही तान हो तही तान हो यह उस तान तान करके ते राज कमारी दी बड़ी सुब़ा की थी तो उन्हों पुछा लगा कि तुसी एठे क्यों आए हो दोहरा सुन राजा मैं लाज ताज यां ते पहुंची आए आखल लगी है राजन मैं सारी शर्म शार नों शड़ करके इस वास्ते थी आई हां कि मैं वेखांगी कि जेकत ही जिन्दा होए कि जेकत ही जिन्दा होए तो मैं तहानों अपने नाल लेके आवाँगी या तुसी मर गए होए ता फेर भी तहानों मर के तहार न व्या कराँगी न्रे पकाये लगो मदरिगन मूद वचन इमकीन जखमी राजे सुबर्ट सिंगने अपनी आखान फेर दिया होए आखान लगा मान बाशत बार मांगे है मैं तरह तुम बार दीन आखान लगा है राजकमारी तो अपना मान इचत बार मांगे मैं तेनों ओही देवाँगा जो तरह माने चहुंदा है मैं तेनों ओही देवाँगा चाओ पई जब मैं तोहे जीवत लख लेयो जन बिद्द नहीं जनम तोहे देयो तो राज कमारी आख लगी कि मैं तो इस सोचे सी कि तुसी शायद जखमा देफाटे करेगे अपना सिरी छड़ जावोगे और जिसे बेले मैं तोहानों यह जीवत लेखिया है तो अपने मानदे विच यह विचार बनाई है कि तोहानों प्रमेशर ने एक नमा जनम दिता है ता तेहरी दे शंक नहें तरहे है बहुर बया हमा साओ अब करे है तेसलाई है नाथ तुसी अपने मानदे जो कोई शंका जो भी है वो कट दो ते मेरे नाल मुड के व्याह कर लगो जो त्रिया कहा वह पत मानने यो पेद अपेद कादो के तना जानने यो तो तो घ्राँए सुबत संग ने जहरे राज कमारी निया अकहा वने आप flux मारी दो मान लिया कि उसेने जो आख्या सी कि उदी इतनी वड्याईंव्य व्याह करें तह उसनी जांग मांचाया सुबड सिंग भी बहुत प्रसानव हो गया ते आखाले का अपड़ा मान इच्छत वार मंगल है तो उन्हें आखे कि मैं तो हड़ना व्याह करना चम्दी हां तो जिमें अधी राज कमारी ने आखेया सुबड सिंग ने उमें ही मान लिया ते कि सही की गल्त इदी वचार अप बाली ते राज कमारी दिना चार लामा ले लिगां पोन बच तरदे ऐस उचारो सुनो ना तो मजन हमारो फिरो इस्तरी ने आख्या की है नाथ मेरी गल सुनो त्रे प्रारान तक आर अत्मोहे पहयो तुम बेन मोहे अधक दुख देयो अखे लगी है मेरे मालक है मेरे प्रा तो बहुत ही दुखी हां ते तो हड़े बिना मेनो इसने बहुत ही दुखी कीता हुया है तुरत नात हमसो उठरमो साब अपराद हमारो शमो अखे लगी शिती करो ते मेरे नल प्रेम करो मेरे या सारी पुलानों बख्ष दियो तब राजा ते साथ भी हारे ओ तरसकोता दुन माने के उदेना प्यार कीता हुदे सारे दुख दिलिद्रानों दूर कर दिता दो हरा लपट लपट राजा रमेयों चिमट गई तरी भी कट सदो के चटपट कटे अधिक बड़ा सुख जी तराजे ने तराज कमारी ने बड़ाई खुशी दे नाल ते अपने मन दे नाल एक दूसरे नाल पहुग विलास कीता अते एक दूसरे सारे दुखां के लेशान दूर करके सुखां दे विचवादा गीता चाओ पई पातरात कार राथ लेयों चड़ा है बर्यों प्रादंद पी बजाई ते पती ने राज कमारी ने प्यार करके उन्हों बेराथ लेया ते टोलने कारे विचांदे हुएं स्वेर हुंदे सार ही उदना अपना व्याकार लगन वर लेया सब्रादं को दल पलहरा आपन सुबड सिंग पत करा ते राज कमारी ने इस यों इस परकार सारे हिलाजां दे हंकार नुँ चकना चूर कीता इस सुबड सिंग नु य जुद ते हित्रिया करा सब राजन को कहाए ते ओस इस तरी ने यों पहरी उद करके सारे राजा नुँ ही खतम कर दता सुबड सिंग के पत करा जै दूंत पी बजाए ते टोलने गारे वजंदी होई ने उस राज कमारे सुबड सिंग नु अपना पती बनाया है गया रात जी खने शी ने रिपन बल की इन अनेका हाथी कोड़े उसने जंग दे मदान वेच महर सुटे राजां दा बल भी खो करके ते इस स्वंबर्न वाखर उस राज कमारी ने जेत लिया समर स्वंबर जीत कर सुबड सेंग पतली इन ते एस परकार हत गुरुज बजन कर दियान क कि उस राज कमारी ने वड़े वड़े हठी राजियां देंता सुर्मय नुमार मका करके तसारा स्वंबर जेत के ते सुबड सेंग नुमापना पती बनाया है जाओ पई दान विंदर प्रतवी ससंग हरे है गैराथ पैदल दलडारे खतगुरु जी आख देहन की उस राज क कमारी ने दानव दानव राजे त्रति दि मालका नुमार मकाया फिर हाथी को वडे तो पैदल जीटे पैदल भूसेना सी उना दलदे धाल खत्म कर दे पिसु बीर को पहना तरत पी स्वंबर जेंग कह जे तब रत भी तो स इस्टीन किसे वी सूर में दा किसे भी राज दा डार अपने मांच बिल्कुल नी मनेया तेसोबट सेंगुन जद के उदर नाल अपना व्याह कीता है कि स्वेस प्रकार चृत्र दी समाप्ति करते हुए सैब जी आख दिहान कि एत श्री चृत्र पक्यान ने ट्रिया चृत्र मुंतरी पूपसंबादे बावनों चृत्र समाप्तम सात सुबह में साथ ये अस प्रकार श्री चृत्र पक्यान दे ट्रिया चृत्र दा वजीरते राजे दियापसी वारता लाव दा जो बवन्जमा चृत्र है उस्पसंपूरन हुंदा है तो गुरु प्यारी सास अंगा जीयो एह सेश्री चरित्रों पाक याने पावन गुर्बाणी दा बवन्जमा चरितर जिस्दी विचार आप जिने सर्वन कीती है अते गुरु सहब जीने आप रह्मत करके जिस्दी विचार करवाई है तो एक राजकमारी जो समाज केंदा है कि अबला है कमजोर है इस तरी है वह इस तरी एक राजकमारी जिसे वेले अपने मांदर दिर निश्चा कार लेंदी है कि सुब्ड सिंगना ही व्या करना है कि इसे हो और नाल नहीं तो वड़े वड़े राक्ष राजे वड़े वड़े तरती दे राजे सूर में अपने अपनों वड़े कहन कहून वाले कुछ गोपला देवेजी मार मकाई हन तो गुरु सहब जिने साथ तहीं महान सिख्या प्रदान कीती है जो बहादरी दे बड़ा हान ओ तहाड़े वास्ते गुरु सहब ने पेलना ही खंड़े बाट दामर शका करके बराबर तदे हाक जड़े हान ओ सानु बक्षिश कीते ने जड़े हाक एक सिंगनों हान वो श्यांग्णीन वी हान शच्स्तर विध्याग रहन करन दा हाक कंड़े बाट दामर शकन दा हाक ip30 आं गयारांडी रहनों दा हाक तो गुरु सहब और डिदे हाँए इत्त सिंग नों भख्षे हन और अपनीती नुए भख्षे हन को पर अधे एस बहादरी दे जो कारणामे हान साधे इतहास अनदर शान वेकड़ा वासते मिल जांदे हन जिमें साधे तर्स बहुत ही अतकार जोग माताप आका और जी बीबी शर्न का और जी बीबी दीप का और जी बीबी बसंत लगा का और जी तिन आपने जीवन देजवाक के ही बहादरी ते कार्णा में करके बखाए जो गुरु सहब ने सिंदा आत हाटे वास्ते चलाये सान उन्रसंदा तां जीज़ा डट के पहरा दिता अधिया अपनी इज़्जद दी राखी जड़ी सी वह आप अपने हत्ती गीती किसे दार प्या बिल्कुल भी मन्या नहीं केहां तो अब आवी गुरु सहब ने सानु यह समझाया है कि कदे अपने मांदे विचे गाल सोच के निराश नहीं हो जाना कि मैं एक इस्तरी हां मैं कुछी नहीं कर सकती जहां पहले समयादे वांग की और ते उपर जुल्म होंदा सी इतना तक्के कीते जानते सी अपने मांदे में चार बना करके अपना अपना मांद नहीं करूना जिकर स् पर सिंदान्ताउं ते पहरा दिना पवेगा ताहीं जीवन जड़ा है वो अनक वाला सी जीओ सकते हैं जी में एक सेंग जड़ा है गुरु का सेंग खंटे बाट दा मरशा करके अनक नाल जिवंदा है अपने हका मास्त लड़ता है इमें जो गुरु की सिंगनी है वो भी जड़े रखी करेगा ऐसा नहीं गुरु साहिव ने अप सेल पडिपैंड बनाया है असी आप डिर अपकरनी है अपने ही नहीं फों अपने दो अलावा जिकर किसे हो घुपर जुल महंदा होबे तो ओधीव रख्या करनी है यहाथ गुरु महाराजी ने शानु जो कि जिमें ओ 1 होन दे नाते जब मांधल दर्छ निष्टा रखदी है राजकमारी ता उन मुझतल ख़र दिनाल डार्डी नहीं के ब्रह्थ्धी नहीं तो इसे प्रकार देकर असी में चाहिए कर कोई भी इस्त्री मांद दिपना पक्का दिरन निस्चा बना लवे ता कुछ भी कर सकती है जब रोराजकुमारी कर सकती है तो असी सारे ही अपनी जीवन दिवेच जो ठान लिए जो अपनी मांद दिवेच करना लोच लिए वसी कर सकते हैं पर क्योंकि जड़ी अपड़ी पावना है वो हुनी गुर्मत नसार जाइदी है क्योंकि जड़ी और राज कमारी सी पावे उसने जंग कीता पर कीता किसे वास्ते एक आदमी ते प्रेम नो प्रापत करना वास्ती काम वाशना दिखातर पर फिर भी गुरु सहब ने जो दी ब पहादरी दिनाल जोद कीता है तेस्त गुरु सहीव ने साथे ताइं द्रिड करवाया है कि जेकर कोई भी इस्तरी अपने मानते विच्छ ये पका निस्चा कर लवे तो कुछ भी कर सकती है एक जड़ी इस्तरी है उचंड का रूब तार के जुलमता नाश कर सकती है अपने हकानों खोद प्रापत कर सकती है उन्हों किसे दे हथां वाल इवेखन दे लोड नहीं कोई आवेगा तो मेरी इज़दी राखी करेगा जब मेरी रख्या करेगा इसानु गुरु सहीव ने आप सानु का कार बख्ष करके यहाक सानु बख्ष हन लोड है जा सिर्फ गुरु वाले बाण करके सिंद आता होते पहरा दे करके गुरु सहथ खुश्यां दे पातर बनना दा सत्गुरु महाराजी ने सानु आप स्वेया निरपर बढ़ाया है कि आपने आप पर ही निरपर रहना है कि कदे हथां वाल बिल्कुल वेखना नहीं आप अपना जीवन ऐसा बन दी है तो यह अपने मान देवेश्चें यह गुरु के बच्चे हन गुरु कियां थी आहन उन्हां ने खास वास्ते खास करके इस चरतर तो इसे ख्या लेनी है कि असी यह नहीं सोचना कि असी इस तरहां थासी कुछ कर नहीं सकते हैं ऐसा नहीं जाकर वो राज कमारी एप अपने मान देवेश्चें अपने मान देवेश्चें अपनी कौम दी खातर अपने वेश्चें कि असी में सारा कुछ ब्राप्त कर सकते हैं अपने फीरां पूरां दा दो राट के साथ यह ईस शंगर्ष्टे घचें टास्री एस उन्हों की श्यांगरी भीटञे भीस पड़ शेज़से में और भीस और रापत कर सकते हैं इस सिर्थर तो ही महान सिख्या प्रदान कीती है ऐुग प्यारिसा संगत जी ओ इतनी बेंदियां बरहान करना जी गुर्बानी दियां गुर्मत विचारां कर दें एक नहीं नेक प्रकार दियां पुलांगल दियां हो जांदियां हन गुरु सहीब जी गुरु की संगत बक्षन योग है बक्ष लेना गुरु सेब देके तो समत बक्षिन तांग स्टदे टांग देनाल गुर्बानी दियां गुर्मत बचारां कर सकीए समत मुछ बड़े प्यार देने फते बलावना करो जी वाहे गुरुजी का खाल सा वाहे गुरुजी की फते